नमस्कार सभी साधकों को। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Astang yoga, patanjali योग सूत्र का साधन पाद में से जो लिया गया है, जो योग सूत्र का सबसे महत्वपूर्ण अंग है, जिसको Astang yoga, योग सूत्र patanjali का Astang yoga कहा जाता है। वो इस तरीके से है जो हम देख रहे हैं: यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। ये आठ अंग योग के माने जाते हैं महर्षि patanjali के अनुसार। और भी कई लोगों ने इन्हीं को आठ अंग माना है, जैसे त्रिशिखी ब्राह्मण उपनिषद, कई उपनिषदों ने भी माना है। तो आज हम इस पर चर्चा करेंगे। तो पहले हमारे आते हैं यम। क्या आखिर यम कौन-कौन से होते हैं? तो देख रहे हैं हम सत यम में हमारे अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह, यानी कि पांच हमारे यम के अंडर में आते हैं। फिर आखिर इसके बाद विषय आता है कि यम की उच्च अवस्था महाव्रत हो जाता है। ये कई बार UGC NET के एग्जाम में सवाल आता है कि महाव्रत क्या है, तो यमों की उच्चतम अवस्था को ही महाव्रत कहते हैं। उसके बाद हमारे विषय आते हैं नियम। नियम कौन-कौन से हैं? शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान। ये भी महर्षि patanjali ने पांच ही बताए हैं। कई चीज़ों को महर्षि patanjali ने पांच की संख्या में दी है, चाहे वो चित्त की वृत्तियां हों, चाहे चित्त के विक्षेप उपविक्षेपों उपविक्षेपों में गिनती की जाए, नौ और पाँच हैं, है ना, मूढ़, क्षिप्त, विक्षिप्त, एकाग्र और निरुद्ध, इस तरीके से कई पांच स्थितियां बताई हैं। इसके बाद दूसरा विषय आता है यम व नियमों के फल, जो बहुत जरूरी है कि आखिर यम और नियम सिद्ध करने के बाद क्या परिणाम मिलता है। तो पहला हमारा यम है अहिंसा। अहिंसा सिद्ध करने से क्या होता है, सभी प्राणी मात्र वैर त्याग देते हैं, यानी कि जिन जो भी हमारे जंगली जानवर हैं या जिनके अंदर नकारात्मकता बढ़ी है, आपके नियंत्रण में आने के बाद, आपके औरे में आने के बाद वो अपना वैर त्याग देते हैं, यानी कि हिंसक वस्तु, हिंसक जानवर भी अहिंसक हो जाता है। फिर आता है सत्य। सत्य प्रतिष्ठायाम क्रिया फलाशयत्वम, यानी कि क्रिया फल के आश्रय का भाव आ जाता है। क्रिया फल का मतलब होता है जब आपका सत्य प्रतिष्ठित हो जाता है तो आपके मुख से निकली हुई वाणी हमेशा सत्य हो जाती है। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि बड़े महात्मा, सिद्ध महात्माओं के मुंह से ज़्यादा बुरी बात सुननी अच्छी नहीं होती, क्योंकि उनके मुख से कही कही बात अवश्य सत्य हो जाती है। फिर आता है अस्तेय। अस्तेय का मतलब होता है चोरी ना करना, चोरी की भावना ना करना, चाहे वो धन की चोरी हो, विचारों की चोरी हो या किसी भी चीज़ की चोरी हो। जब हम इस पे नियंत्रण कर लेते हैं तो सभी प्रकार के रत्न प्रकट हो जाते हैं हमारे सामने। यानी कि अगर हम अस्तेय का पालन करते हैं, अस्तेय प्रतिष्ठित कर लेते हैं, तो सारे रत्न हमारे सामने प्रकट हो जाते हैं।
फिर आता है हमारा ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य प्रतिष्ठायाम वीर लाभ, यानी कि सामर्थ्य का लाभ होता है। यानी कि जब हम ब्रह्मचर्य प्रतिष्ठित कर लेते हैं तब हमारे अंदर अपार शक्ति आ जाती है, बोलते हैं हाथी जैसा बल आ जाता है हमारे अंदर। फिर आता है अपरिग्रह, जो बहुत ज़रूरी है। अपरिग्रह का फल है जन्म जन्मांतर का ज्ञान होना। अपरिग्रह का मतलब है त्याग करना, किसी भी चीज़ का संग्रह ना करना। जैसे मोस्टली हम चीज़ों को इकट्ठा करके रख लेते हैं, वो हमारे काम की हों या ना हो, फिर भी तो उनका त्याग करना ही अपरिग्रह कहलाता है। और जिसको प्रतिष्ठित होने पे जन्म जन्म, आप पूर्व जन्म में क्या थे या कोई व्यक्ति आपके सामने वो पूर्व जन्म में क्या था, कैसा था, उसकी समस्त जानकारी आपको हो जाती है। इसके बाद आते हैं नियमों का परिणाम। तो नियम में सबसे पहले था हमारा शौच। तो शौच का परिणाम है वैराग्य का भाव उत्पन्न होता है। जब आप शौच करते हैं मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से, तो आपके अंदर वैराग्य की भावना उत्पन्न हो जाती है और अंतःकरण की शुद्धि होती है, मन में प्रसन्नता आती है और चित्त की एकाग्रता बढ़ने लगती है। इसके बाद दूसरा हमारा नियम आता है संतोष, जो सबसे ज़रूरी है, सर्व सुख की प्राप्ति। क्योंकि कहा जाता है गौधन, गजधन और बाजधन और रतन धन खान, जब आवत संतोष धन सब धन धूर समान। तो सभी सुखों में सर्वोत्तम सुख संतोष है, सभी धनों में सर्वोत्तम धन संतोष है। उसके बाद आता है हमारा तीसरा नियम तप। जब तप को प्रतिष्ठित कर देते हैं तब जब अशुद्धि का नाश होता है तब शरीर व इंद्रियां सिद्ध हो जाती हैं। शरीर और इंद्रियों पर आपका संपूर्ण नियंत्रण हो जाता है। अगला नियम कहता है स्वाध्याय, यानी कि इष्ट देवताओं से साक्षात्कार। जब आप स्वाध्याय करते हैं, स्वाध्याय का मतलब क्या है? स्वयं का अध्ययन करना। यानी कि जब आप वेदों का, पुराणों का, उपनिषदों का अध्ययन करते हैं, गीता पढ़ते हैं, तो जिन इष्ट देवताओं से आप प्रेम करते हैं, जिनकी आराधना करते हैं, उनसे आपका साक्षात्कार हो जाता है। तो ईश्वर परिधान नियम का अंतिम स्थिति है, जिसके सिद्ध करने से समाधि की सिद्धि होती है। अगर आपने योग सूत्र पढ़ा होगा तो आपको पता होगा ईश्वर परिधान ही एक ऐसा विषय है जिसकी चर्चा कई बार की गई है, जो क्रिया योग में भी आता है, Astang yoga में भी आता है और हमारे ईश्वर परिधान एक खुद का एक विषय है, उसमें भी आता है। तब भी कहा गया है ईश्वर परिधानाध्वा, यानी कि ईश्वर परिधान से उसकी स्थिति प्राप्त होती है किसकी? निर्बीज समाधि की। ये हमारे Astang yoga का पहला चैप्टर कंप्लीट होता है यहाँ पे, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट था। आगे के बाद हम दूसरे विषय में पढ़ेंगे। आप सभी का धन्यवाद, हमारे साथ बने रहिए UGC NET और JRF की तैयारी के लिए।